असलाम-आलेकम दिया स्ट्स Respour और ओब ओव depressed राइन शुन प्रेसर और यह वह जो एक्षिट्रनल प्रेसर आंनेकर प्रेसर रै error उस्के चेंज कहनेसे भाणिंग पॉइंट पर यह वह वह क्या फैक्ट होता है इसमेरे जो है directorी जो वह नहीं लिखी सिर्फ जो concept है उसको explain करने की कोशिश की है मैंने तो अगर आप इसमें देखें तो इसमें यह है कि आपने सबसे पहले बीपी की definition लिखनी है यानि कि बॉलिंग पॉइंट की definition लिखनी है definition लिखने के बाद आपने क्या करना है book से सारी जो theory बीरी है वो भी लिखनी है मैंने यहाँ बैसे idea लिखने फेर यह नहीं है यहाँ मैंने वह些ता रहा है यह का रहा है यह जो आपको 144 आपको इससे बिल्कुल पॉलिंग्ठ परति लिखने फिर यह सारा जी external pressure is that personal to falling point यानि कि जितना external pressure ज्यादा होगा इतना falling point भी ज्यादा हो जाएगा ठीक है अगर वह अज्वाइब प्रेशर बढ़ता इंक्रीज होता है तो falling point भी इंक्रीज हो जाएगा हम वाटर की example लेते हैं जो आपकी विक में मैंचन है देखें जैसे आम नार्मल टंपरेचर पे आम नार्मल प्रेशर पे जैसे हम घरों में जो है वो पानी को वाइल करते हैं ठीक है ओपन कंटेनर में क्लोज की बात नहीं है तो वन एटीम प्रेशर पे जो होगा यह दो धूर्ट यूनट्स है तो वालिंग पांट जो होगा कि अगर हम प्रेशर करते हैं तो प्रेशर जो हमारे पास अगर तो तो बात करते हैं एक अब अब हम बात करते हैं एर 34 किलो पास्कल यह मौंटेंज पर जो है जो बालिंग पॉइंट है वह करता है क्यों कि यह वैरी करता है कि जब आप उपर आप मौंटेंज पर जाते हैं इसमें नहीं नहीं लिखा मैंचिन का लिए पर की तरफ जाते हैं तो प्रैशर करता है तो आपका जो बालिंग पॉइंट है वह भी डिखरी करता है यहां पर यहां पर यहां थोड़ी चेंज वह मैंने तरफ मैंचन की हुए है तो गबरा नहीं आप लिखना तो इसको आपने ऐसे लिखना है बिल्कुल इसी तरह लेकर आप लिखनी है और दोरहां इसको देख लेते हैं एके अटानल प्रैशर आंडिबॉलिंग पॉइंट क्या है जितना प्रैशर ज्यादा होगा उतना बॉलिंग पाइट भी जैए जैसे अगर हम नार्मल प्रेशर में वाटर को करते हैं तो अन्ट डिग्री से जाता लेगे प्रेशर कुकर में क्या होता है कि 120 डीघरी सल्सिय। पर वह वाटर बॉायल करता vimos कि हम प्रेशर कुकर में जो हमारी फूट है वह जल्धी जैए त्याल वह घाती है क्युंकि उसमें जो है करें जब मॉन्टेंज पर आवट की तरफ जाते हैं तो प्रैशर काम होता है जब प्रैशर काम होगा तो जारी सी बात है कि एक अगर टूस्टीस रिलेशन जब एक सेनल प्रेशर काम हो रहा तो बालिंग पॉइंट भी काम हो जाएगा ठीक है आई होपस हो कि आपको समझ होगी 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 जी अलाहाफेज